पेपा और जॉज प्लेग्रूप में जा रहे हैं, ये जॉज का पहला दिन है। जॉज, क्या तुम्हें प्लेग्रूप में जाना अच्छा लग रहा है। तैडी, मुझे लगता है जॉज अभी प्लेग्रूप के लिए बहुत छोटा है। वो ठीक रहेगा पैपा और फिर तुम और मिस्टर डाइनसौर वहां उसके साथ रहोगे लेकिन मैं बड़े बच्चों के साथ खेलना चाहती हूं ना कि जोज और उसके डाइनसौर से ओडिया पैपा जोज के साथ प्ले ग्रूप में जाना नहीं चाहती हम पहुंच गए तैड़ी आपको यकीन है जोज बड़ा हो गया है वो ठीक रहेगा ठीक है यह आ सकता है बाइबाइब मैडम गजैल प्लेगुट के बच्चों की देख भाल करती है हेलो यह है मेरा छोटा भाई जोज हेलो जोज काश मेरा भी एक जोड़ जैसा चुटा भाई होता सच में हेलो मैं हू डानी डॉग क्या यह डाइनोसार है यह सिर्फ ए खिलोना डाइनोसार है सच में टरावना है यह शांदार है जोज मेरा भाई है और वो कमार का है पैपा को उपने छोटे भाई जोज पर गर्व है जलो हम जोज को बताते हैं कि तस्वीरे कैसे बनती है जोज की पेंटिंग इतनी अmmhosी नहीं है शायद तुम उनके मदद कर सकती हो हाँ मुझे बहुत अच्छी आती है मैं इसे दिखांगी फूल कैसे पेंट करना है जोट आज मैं तुन हम् başka पूल कैसे पेंट करते हैं? पहले तुम एक बड़ा सर्कल पेंट करो नहीं जोर्ज ये रंग सही नहीं है अब तुम पूल की पत्तियों को पेंट करो जोर्ज ये सही शेप नहीं है अब तुम इसकी डंडिय और पत्तियां पेंट करो परफेक्ट जोर्ज तुमने बिल्कुल गलत बनाया है देखें तो तुमने क्या बनाया है मैंने फूल पेंट किया है ये बहुत अच्छा है पेपा और जोर्ज ने पेंट किया है एक डाइनसौर ये डाइनसौर जोर्ज और पेपा की तस्वीरों को दिवार पर लगाना चाहिए पेपा तुम्हें अपने चोटे भाई पर गर्ब होना चाहिए हाँ मुझे है घर जाने का समय हो गया और बच्चों के ममी बाबा उन्हें लेने आ गए हैं क्या जोर्ज फिर से आ सकता है हाँ और एक अच्छी तस्वीर भी बना सकता है अगली बार तुम क्या पेंट करोगे जोर्ज एक और डाइनसौर की तस्वीर शायद तुम हमें सिखा सकते हो कि डाइनसौर कैसे पेंट करते हैं शांदार हाँ शांदार शांदार पेपा अपनी पहली बैले की क्लास में जा रही है यह है माडम गजेल बैले की टीचर तो तुम हो छोटी पेपा मैं हू माडम गजेल हेलो माडम ओ कितनी प्यारी हो तुम तुम्हारा इस बैले क्लास में तहे दिल से सुवागत है मैं तुम हैं बाद में लेने आऊंगी बाई-बाई यह रहे पेपा के दोस्त कैंडी कैट, सूजी शीप, डानी डॉग, रबेका राबिट और पेड्रो पोनी बच्चो, आज एक नई स्टूडिंट आई है, पेपा पिग जाओ पेपा, अपने दोस्तों से मिलो हेलो दोस्तो हेलो पेपा हम शुरू करेंगे डेमी पलिये से डेमी पलिये अब एक चूटा जंप, पटी जित है नजाकत और संदर्ता से, पटी जित है पटी जित है नजाकत और संदर्ता पैले की क्लास बहुत मज़ेदार है अपने हाथ उपर उठाओ इसा सोचो कि तुम्हें खूबसूरत हंस हो और तुम्हें क्या लगता है हंस कैसी आवाज करेगा पैपा को नाचना बहुत पसंद है मामी मामी हम सबने हंसो की तरह डांस किया पैपा ने बहुत अच्छा किया मैने बहुत नजाकत से और सुन्दर तैसे डांस किया शाबाश मैं आपको दिखाओ मैने कैसे डांस किया पहले घर चलते हैं फिर तुम डाडी पिक को और जोज को और मुझे दिखाना बाइ बाई बढ़े है क्या वो मुश्किल है मेरे लिए तो बहुत आसान था पर आपके लिए जोज और मामी के लिए तो बहुत मुश्किल होगा पहले हमेचा ये म्यूजिक गुट अब जोज, टाड़ी और मामी आप वैसा कीजे जैसा मैं करती हूँ माडम गर्जेल ने मज़ेदार शब्द बोले पर असल में सिर्फ गुटनों को मोड़ना होता है और जॉब करना है पटी शिते डाड़ी, आपको वो शब पता है क्योंकि मामी पिक और में बैले करते थे साफधानी से डाड़ी पिक हमें सबसे ज्यादा पसंद था पैटिटर मुझे ठीक से याद नहीं रहा पुद्द डाड़ी पेग शायद हमें पैपा को ही बैले करते देखना चाहिए हाँ, मैं उसमें सबसे अची हूँ मैं खुबसूरत हंस हूँ पैपा और जॉज के यहाँ फैंसी ड्रेस पार्टी है उन्होंने अपने सभी दोस्तों को बुलाया है पैपा ने पर्यू की राजकमारी की ड्रेस पहनी है और जॉज ने डाइनसौर की ड्रेस पहनी है डाइनसौर यहें पेपा के दोस्त, कैंडी काट, सुजी शीव, दैनी डॉग, रबेका रबिट और पेड्रो पोनिग सुजी ने नर्स की ड्रेस पहनी है हेलो सुजी हेलो मिस्टर पेग मुझे खुशी है कि नर्स आ गई क्या तुम अभी अस्पताल से आई हो मैं असली नर्स नहीं हूँ, मैं तो फ्रेंशी टेस वाली नर्स हूँ हाहा, बहुत अच्छे, अरे वा, यह कौन आए है मैं हूँ पाइरेट, मुझसे सब डरो मैं जादू करनी हूँ, मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ नै, मैं एक जोकर हो हाहा, बहुत अच्छे, तुम क्या बनी हूँ, रिपेकर रबिट मैं काजर हूँ बढ़ी हा, अंदर आ जाओ, एक फेरी प्रिंसिस और डाइनोसर तुम सब से मिलने के लिए रुके हैं कैसे हो दोस्तो हेलो पेपा हेलो सुजी, मैं हूँ राजकुमारी पेपा तुम्हे मुझ से जुग कर बात करनी चाहिए हेलो राजकुमारी मैं हूँ नर्स सुजी, मुझ खोल कर कहिए नै, मैं हूँ जोकर कुछ मजेतार करो रिबेका, तुम गाजर की ड्रेस में क्यो हो मुझे काचर पसंद है डाइनसौर पापरी, तरावना, डाइनसौर पेपा आइने में खुद को खुशी से देख रही है पीवार पर टंगे हुए आइने, बताओ सबसे सुन्दर कौन है तुम हो पेपा हेलो पेपा हेलो, मैं परियो की राज कुमारी हूँ और मैं जादूगर्नी मेरे पास एक जादूई छड़ी है मेरे पास भी जादूई छड़ी है मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ और मैं भी तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ ताइनिस्या। ओहो, जोज तो खुद को देखकर ही डर गया। ओफो जोज, दिखो आइने में तुम ही हो। बच्चों, अब ये तैह करना है कि सबसे अच्छा फैंसी ड्रिस्क इसने पहना है। अब जज कौन बनेगा? में! ये पेपा की पार्टी है, तो जज भी उसे बनना चाहिए। मैं जज हूँ मैं जजू। ताइडी, जज क्या होता है? जज तैह करेगा सबसे अच्छा ड्रेस किसका है अरे वह। पेपा ये तैह करेगी कि किसकी ड्रेस सबसे अच्छी है Suzy, क्या मैं तुम्हारा ड्रेस देख सकती हूँ? मैं नर्स Suzy हूँ, मैं लोगों को ठीक काती हूँ शाबाश नर्स Suzy, अब डानी मैं हूँ पायरेट, मुझसे सब डरो अब कैंडी मैं जादूगर्नी हूँ, मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ मैं परियों की राजकुमारी और मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ बच्चो, बच्चो सारी मामी अब कौन? मैं जोकर हूँ कितना मसेदार है और रेपेका? मैं गाजर हूँ अरे वाह और मेरा चोटा भाई जोज टरावना डाइनसौर बना है सबके ज्रेस बहुत अच्छे है हुरे! अब तुम बताओ, विजेता कौन है? अरे हाँ और विजेता है पेपा पेपा तुम खुद को नहीं चुन सकती तुम जज हो ओ, नहीं कर सकती तुम्हें कोई और विजेता चुनना होगा ठीक है गाजर जीती वाँ थांक्यू पेपा को फैंसी ड्रेस पार्टी बहुत पसंद है सभी को फैंसी ड्रेस पार्टी बहुत पसंद है पेपा और जॉज अपना फेवरिट खाना खा रही है कितना शोर मचा रहे हो खतब हुआ अब हमें थोड़ी शांती मिलेगी ये क्या है ये दाथ है ये कहां से आया पेपा तुम्हें जाकर आइने में देखना चाहिए ये तो मेरा दाथ है ये कैसे गिर गया फिक्र मत करो पेपा ये दूथ का दाथ है वो तो गिरते ही है नया दाथ आजाएगा ना ममी हाँ जरूर आएगा पेपा इसका ये मतलब है कि आज टूथ फेरी तुमसे मिलने आएगी हाँ टूथ फेरी अगर तुम अपना दाथ तक ये के नीचे रखोगी तो टूथ फेरी आएगी टूथ फेरी तुम्हारा दाथ लेकर जाएगी और उसकी जगह वो एक चमचमाता सिक्का रखेगी जब मैं बड़ी होंगी मैं टूथ फेरी बनूँगी और जब तुम बड़े हो जाओगी तो तुम क्या बनोगे जोर्ज ताइनसोर एक ताइनसोर जबी करो जोर्ज सोने का वक्त है नहीं तो हम तूथ फेरी को नहीं देख पाएंगे सोने से पहले पेपा और जोर्ज अपने दांत ब्रश करते हैं पेपा तुम क्या कर रखे हो मैं अपना दांद प्रश कर रही हूँ ताकि टूथ फैरी के लिए वाच्छा और साफ हो पेपा जल्द से जल्द सोना चाहती है पेपा अपना टूटा हुआ दांद तक्ये के नीचे रखती है टूथ फैरी के लिए गुद नाइट पेपा और जॉज गुद नाइट मामी, गुद नाइट डाड़ी गुद नाइट प्यारे बच्चो जोर्ज मैं तो सोंगी नहीं चलो हम दोनों पूरी राद जाकते हैं और टूथ फैरी से मिलते हैं यह टूथ फैरी कहब आएगी तूथ फैरी को आने में काफी देरी हो रही है कहां है वो टूथ फैरी वो आवाज कैसी थी, क्या वो टूथ फैरी थे जोर्ज, क्या तुमने कुछ सुना ओ जोर्ज ओ यह वाज तो जोर्ज के खराटों की है वो इतना ठका हुआ था कि सो गया जोर्ज रात को बहुत देर तक जग नहीं सकता पर मैं जग सकती हूँ मैं जाकते रहूंगी और टूथ फैरी को देखूंगी मैं नहीं सोने वाली हूँ आखिरकार टूथ फैरी आही गई लेकिन पेपा सोई हुई है हला पेपा क्या तुम्हेरे दाथ के बदले में तुम्हें ये सिका चाहिए कितना अच्छा और साफ दाथ है तेंक यू पेपा गुद नैट पेपा जोज उच जओ सुबा हो गई क्या मैं सोई नहीं थी क्या टूथ फैरी आई थी नहीं आई चलो तक ये के नीचे देखते हैं देखो पेपा टूथ फैरी आई थी और उसने तुम्हारे लिए गोल्ड कोईन रखा हुदे तुम सो गई थी है ना शायद मैं थोड़ी देर के लिए सो गई थी लेकिन अगली बार में जगी रहोंगी और टूथ फैरी से जरूर मिलोंगी अज स्कूल मेले का दिन है पेपा को मेले में आना अच्छा लगता है ये हैं पेपा के दोस्त केंडी कैट, सुजी शेप, डैनी डॉग, रिबेका रैबिट और पेड्रो पोनी हेलो दोस्तों मुझे स्कूल फैट अच्छा लगता है मुझे भी तुम्हें क्या अच्छा लगता है पेस पेंटिंग करना गुबारे पसंद है मुझे सबसे ज्यादा उच्छने वाला कासल पसंद है मुझे सब कुछ अच्छा लगता है बहुत अच्छी पसंद है पेपा फिर मिलेंगे पेपा फिर मिलेंगे जॉर्ज, तुम्हें सबसे अच्छा क्या लगता है दाइनसौर मेले में कोई डाइनसौर नहीं है जॉर्ज शायद हम एक डाइनसौर गुबारा ले सकते हैं आपको यकीन है उनके पास डाइनसौर गुबारे हैं डाइडी पिग हाँ हाँ, जरूर होंगे ममी पिग क्या पहले मैं और जॉर्ज अपना मुझ पेंट कर ले मिस रैबिट ने पेपा के दोस्तों को टाइगर जैसा पेंट किया है ओ ये लो सूजी, अब तुमें एक टाइगर जैसी लगती हो थेंक यू मिस रैबिट वाव, मुझे तुम्हारा चहरा अच्छा लगा सूजी, क्या तुम पुसी कैट हो? नहीं, मैं टाइगर हूँ पेपा, तुम अपना चहरा पेंट कराना चाहती हो? हाँ, बिल्कुल, मुझे बनना है एक एलिफिंट ओ डियर, मैं एलिफिंट बनाना नहीं जानती, मैं टाइगर बना सकती हूँ ठीक है, टाइगर बना दीजिए लो, हो गया पेपा, अब तुम एक टाइगर हो मैं टाइगर हूँ जोर्ज, तुम क्या बनना चाहते हो? टाइनोसौर एक डाइनोसौर? उसके बज़ाए एक टाइगर कैसा रहेगा, मैं अच्छा टाइगर बनाती हूँ मैं टाइगर हूँ मैं भी टाइगर वुफ वुफ नहीं बोलते हैं तुम्हें कैसे पता? क्योंकि टाइगर बड़ी बिल्लिया होते हैं और मैं एक बिल्ली हूँ कैंडी, क्या तुम हमें सिखा सकते हो टाइगर कैसे बनते हैं? ओके, टाइगर बहुत धीरे धीरे चलते हैं और फिर कूटे हृ परूँ करते हैं पर जब टाइगर खुश होते हैं तब फॉर करते हैं हेलो बच्चो हो ये क्या है तुम सब टाइगर्स हो और मैं उन्हें सिखा रहे हूं ठीक से टाइगर कैसे बनते हैं तुम चोटे टाइकर्स और क्या करना चाहते हो डाइनसार बिल्कुल ठीक हमें जॉर्ज के लिए एक डाइनसार गुबारा ढूना है तुम सब को गुबारे दिलाते हैं अलो मैडम गजेल हमें कुछ गुबारे चाहिए जरूर मेरे पास अलग तरह के बहुत से गुबारे हैं क्या मैं एलेफिंट का गुबारा ले सकती हूँ ये तुम्हारे लिए पैपा मुझे कांगारू चाहिए एक लायन वाला मुझे मंकी चाहिए एक पैरिट वाला हां मेरे मेरे पास ये सब हैं और सबसे जरूरी है हम एक डाइनसौर का गुबारा चाहिए जॉर्ज के लिए ओ दिया मेरे पास डाइनसौर का कोई गुबारा नहीं है फिक्रू मत करो जॉर्ज मेरे पास एक आइडिया है क्या हम ये दो लंबे गुबारे ले सकते हैं सब लोग उसको देखो डाडी पिग वह पारे से क्या कर रहे है बन गया क्या कोई बता सकता है ये क्या है ये का गरू है नहीं ये है डाइनासार बिलकुल ठीक डाइनासार डाइनासार गुबारा बनाया अब उचलने वाला कासल पैपा को उचलने वाले कैसल में उचलना पसंद है सब को उचलने वाले कैसल पर उचलना पसंद है पैपा अपनी सबसे अच्छी सहेली सूजी शीप का इंतजार कर रही है सूजी शीप पैपा के साथ खेलने के लिए आई है पैपा को सूजी पसंद है सूजी को पैपा पसंद है वो पक्की सहेलीया है पैपा क्यों ने तुम और सूजी बेड्रूम में जाकर खेलो ठीक है ममी जोर्ज भी खेलना चाहता है पैपा और सूजी को पैपा के वेड्रूम में खेलना अच्छा रखता है और जोर्ज को भी नहीं जोर्ज ये खेल सिर्फ बड़ी लड़कियों के लिए है जाओ और अपने खिलोनों से खेलो पैपा और सूजी एक दूसरे के साथ खेलना चाहते हैं मैं बहुत चोटी सी परियों की राजकुमारी हूँ मैं अपनी जादू की छड़ी घुमाने वाली हूँ और सुमें एक मिंदग बना दूंगी जोर्ज को अपने आप खेलना अच्छा नहीं लगता जोर्ज भी खेलना चाहता है नहीं जोर्ज मैं सूजी के साथ खेल रही हूँ तुम कहीं और जाकर खेलो जोर्ज पैपा के साथ खेलना चाहता है वो अकेला मैंसूस कर रहा है जोर्ज मुझे मदद चाहिए मैं चौकले चिप कुकीज बना रही हूँ जरा बोल में से चक कर बताओ जॉर्श को कुकीज बनाने में ममी की मदद करना अच्छा लगता है लेकिन उसे पैपा के साथ खेलना ज्यादा अच्छा लगता है मैं एक नर्स बनना चाहती हूँ मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ लेकिन हमारा मरीज कौन बनेगा जॉर्श पैपा और सुजी को डॉक्टर डॉक्टर खेलना अच्छा लगता है और जॉर्श को भी पैपा जॉर्श की धड़कन सुनती है जॉर्श आप एक लंबी सांस अंदर लो और फिर खासो मुझे लगता है तुम्हारा दिल थोड़ा धीला है मैं उस पर एक प्लास्टर लगाती हूँ मुझे ख़लो प्लीज सुजी जॉर्श का टेंपरेचर चेक करती है तुम्हें बहुत जादा बुखार है मेरे ख्याल से तुम्हें तीन साल तक आराम करना होगा डैडी बिग जॉर्श को देखने आये है ओ नहीं क्या हुआ है जॉर्श को चिंता मत कीजिए यह सिर्फ खेल है जॉर्श हमारा मरीज बना है ओ समझा क्या हम मरीज से मिल सकते हैं सिर्फ थोड़ी देर के लिए वरना वो ठक सकता है कुकीज हाँ यह जॉर्श के लिए है यह उसकी दवाई है ताके ठीक हो जाए ही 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 माफ करना डॉक्टर मेरी मदद कर सकती हो मेरा पेट दुख रहा है इसमें गुदगुदी होती है मैं इसके गुर्गुर सुन सकती हूँ मुझे लगता आपको भूक लगी है मुझे लगता है अच्छा होने के लिए मुझे बहुत सी को किस खानी चाहिए और मुझे भी और मुझे भी और मुझे भी स्कूल का नाटक पेपा की क्लास एक नाटक करने वाली है सभी बच्चों ने एक नाटक में भाग लिया है उन्हें घर में प्राक्टिस करनी होगा पेपा होगी लिटल रेड राइडिंग होड लिए दो फिक ने पेपा को तयार किया है और डैडी पेपा की प्राक्टिस में मदद कर रहे है तो बताओ पेपा तुम्हें क्या बोलना है मैं हूँ लिचल रेड राइडिंग होड बहुत अच्छे उसके बाद मैं अपनी दादी से मिलने जा रही हूं मैं दादी से मिलने जा रही हूं शाबश पेपा डानी डॉग बनेगा बड़ा बुरा भेडिया दादा डॉग और मामी डॉग प्रैक्टिस में उसकी मदद कर रहे हैं मैं हूँ बड़ा बुरा भेडिया कि बोलने के बाद हसना नहीं डानी तुम्हें डरावना लगना चाहिए देखो मैं कैसे करता हूँ मैं हूँ एक बड़ा पुरा भेडिया और मैं तुम सबको खा जाऊंगा देखा हा सच मुझ बहुत डरावना था पेड्रो पोनी शिकारी बनने वाला है वो पेपा को उस भेडिये से बचाएगा मैं एक शिकारी हूँ और पेड्रो थोड़ा शर्मीला है नए तुम कहना मैं तुम्हें भगा देने वाला हूँ बड़े बुरे भेडिये मैं तुम्हें बखा दूँगा बुरे बेडिये शाबाज, पेड्रो रिबेका रैबिट दादी बनने वाली है मैं क्या बोलू, मम्मी? देखते हैं, नातक के शुरुवात में बड़ा बुरा बेडिया तुम्हें अलमारी में बन कर देगा नातक के अंत में तुम्हें शिकारी बचा लेगा और तुम कहोगी थांक यू कहो थांक यू थांक यू बहुत अच्छे, रिबेका स्कूल में नातक देखने सभी आए हैं आप सभी का स्वागत है हम पेश कर रहे हैं दे लिटल रेज राइडिंग होड तो पहले मिलते हैं हमारे कलाकारों से प्लीज, प्लीज, कलाकारों की फोटो लेना मना है ऐसा मत कीजिए और अब शिरू करते हैं हमारा नाटा दाधी घर पर है पर ये महमान कौन है मैं हूँ बडा बुरा भेडिया क्या बाद है दानी अँ आगे क्या बोलना है ये दानी भूल गया दाधी आप अलमारी में चले जाओ अलमारी में जाओ बडा बुरा भेडिया दाधी बनने की नकल कर रहा है मैं हू लिटिल रेड राइडिंग होड मैं दाधी से मिलने जा रही हूँ शावाश पेपा टाधी आपको फोटो नहीं कीचने चाहिए तुम मेरी दाधी के तर नहीं देख रही हो तुमारे आठे कितने बड़ी है तुम मेरी दाधी नहीं हो तुम एक बड़े बरे भेडिये हो बचाओ कोई बचाओ बचाओ पर देखो, यहां कौन आया है? यह है शिकारी पेद्रो. बचाओ, कोई, बचाओ. बिल्कुल सही वक्त पर, शिकारी पेद्रो. पेद्रो थोड़ा शर्मीला है. पेद्रो, क्या तुम चाहते हो कि मैं तुमारे साथ चलू? हाँ, प्लीज. तुम बहुत ही सदाटी बेरिये हो. मैंने आपको बचा लिया दाजी. थैंक यू. शाबर, शाबर. बहुत अच्छे. पेद्रो, तुमने बहुत अच्छा किया. तुम बिल्कुल मेरे इतने अच्छे थे. थेंक. कि दादा पिक की बेट दादा पिक पेपा और ज़ॉज दिन भर नदी पर घूमने जा रहे हैं तुम्हारा सवागत है प्यारे बच्चों पेपा, जॉर्ज, चलो लाइफ जैकेट्स पहन लो दादा पिक की बोट पर पेपा और जॉर्ज को लाइफ जैकेट्स पहनने ही पढ़ते हैं पता है बच्चों, इस बोट का क्याप्टन मैं हूँ आई आई कैप्टन आई आई कैप्टन जब कैप्टन दादा तुम सब को कुछ करने के लिए कहते हैं तो तुम्हें वो करना चाहिए बेवकूफी छोड़ कर कैप्टन दादा कोई बेवकूफी वाली बात नहीं करते बेलकुल नहीं कैप्टन दादा जोर्ज जंडा लहराओ पेपा बेल बजाओ आई आई काप्टेन डादी पिग वील सम्हा लो आई आई काप्टेन चलो चलते हैं तीज चलो शायद आपको थोड़ा दीरी चलाना चाहिए तुमने सही कहा डादी पिग मुझे अपना सारा पेट्रोल खातम नहीं करना है दादा पिग तीज चलिये ना अच्छा लग रहा था जाएंगे बेटा जाएंगे हम बाद में तेज जाएंगे देखिए एक और बोट यह है दादा डॉग वो डानी को दिन भर नदी पर घुमाने लेकर आए है कैसे हो डानी और दादा डॉग अहो कैसे हो डादा पिग हलो डानी हलो पेपा दादा डॉग दादा पिग के बेस्ट फ्रेंड है मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि तुम्हारी बोट अभी भी तैर रही है दादा डॉग वो तो तुम्हारी जितनी ही पुरानी है यह पुरानी बोट तुम्हारी जंग लगी बालते से ज्यादा तेज चलती है दादा पिग ओ अच्छा, तो चलो समुदरी डॉग, रेस लगा कर देखते हैं हरने के लिए तयार हो जाओ, पाने पेग आप दोनों छोटे बच्चों की तरह बरताव कर रहे हैं दादा डॉग ने मुझे पानी पिक कहा आपने पहले उन्हें समुदरी डॉग कहा, दादा आपको सौरी बोलना चाहिए अगर उस्ते पहले सौरी बोला तो बोलूगा दादा, अपने दोस्त दादा पिक को सौरी बोलिये, वो आपके बेस फ्रेंड है ना नहीं, वो पानी पिक है और मेरी बोट उसकी बोट से ज्यादा तेज है अच्छा तो ठीक है समुदरी डॉग, अगले ब्रिज तक रेस लगाते हैं तो चलो तीन तक गिनते हैं एक, दो, तीन तुमने बहुत जल्दी शुरू किया मुझे पकड़के दिखाओ पानी बेक समुदरी डॉग बस इतना ही तेज भगा सकते हो तुम मुझे नहीं पड़ सकते हैं जीत गया ओ, यह क्या दादा पिक की बोड का पेट्रोल खत्म हो गया बहुत होशियारी की कैप्टन दादा शाद मेने कुछ जाधा ही तेज चला दी हम वापस घर केसे जाएंगे वो देखिये, दादा डॉग दादा डॉग हमें खीच कर वापस ले जाएंगे नहीं मुझे उस समुद्री डॉग स अपनी बोड को नहीं खचवाना मैंने उस पाने पिक को खीचने के लिए पूछा भी नहीं क्या आप दुनों कभी बड़े होंगे दादा पिक, अब दादा डॉग को सौरी बोलिये मुझे माफ करना कि मैंने तुम्हें समुद्री डॉग कहा दादा, दादा पिक को सौरी बोलिये न मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हें पानी पिक कहा बहुत अच्छे दादा डॉग, क्या आप हमें खीच कर घर तक ली जाएंगे? और ये करने में मुझे बहुत ही खुशी होगी, मैडम इसे पकड़ो, कैप्चन आल राइट, स्किपब दादा डॉग, दादा पिक के बेस्ट फ्रेंट है दादा डॉग, दादा पिक की बोट को खीच कर घर ले जा रही है सबसे मज़ेदार बात तो ये है, कि मैं रेस चीट गया दादा पिक, शहरारती दादा पिक फेपा, बेल बचाओ आयाय, कैप्टेन प्लेग्राउंड पेपा और जॉज अपने दोस्तों के साथ प्लेग्राउंड में है कैंडी कैट और पेड्रो पोनी क्लाइमिंग फ्रेम पर है रोबेका राबिट, सुजी शीप और डानी डॉग स्लाइट पर खेल रहे है पेपा जूले पर जूल रही है मामी मामी जूला जुलाओ ना तुम तैयार हो हाँ मुझे बहुत उचा जाना है वी और ऊपर मामी जूच को भी जूले पर जूलना है अब तुमारी बारी जूच कसकर पकड़ो मैं जूच को जूलाओंगी जूच को दीरे से जूलाना पेपा जी मामी कसके पकड़ना जूच पेपा ने जोज को बहुत जोर से जुला जुलाया जोज को ये बिलकुल पसंद नहीं पेपा तुम्हें पता है जोज को उचाए से डर लगता है सौरी जोज चलो वहाँ खेलते हैं हलो सूजी हलो डानी हलो पेपा तुम सब गलत कर रहे हो जुलने का सही तरीका ये है पीछे रहो एक दो चलो मेरी तरब देखो मैं पंची की तरह उड़ रही हूँ मैं फस गई हूँ पेपा टायर में फस गई है ये हसने वाली बात नहीं है हमें थोड़ी हसी तो आ रही है तुम्हें बाहर निकालना होगा पेपा के दोस्त उसे बाहर निकालने में मदद कर रहे है किया रूँ पर खेलना है क्लाइमिंग फ्रेम बहुत उची है जोर्ज को उचाई से डर लगता है सॉरी जोर्ज अच्छा जलो स्लाइड पर खेलते हैं स्लाइड यिपी पेपा को स्लाइड करना बहुत पसंद है सबको स्लाइड करना पसंद है मामी डाडी मुझे देखिये एक दो चलो ये जोर्ज को भी स्लाइड पर खेलना है तुम डरोगे तो नहीं न जोर्ज ये थोड़ा उंचा है ठीक है मैं तुम्हें उपर चड़ा देता हूँ ये भी जोर्ज के लिए बहुत उंचा है टरो मत जोर्ज मैं साथ में स्लाइड करता हूँ डाडी आप इस लाइड के लिए बहुत बड़े है कुछ भी मत कहो पेपा मैं इतना भी बड़ा नहीं हूँ चलो पीछे हटो एक दो तिर डाडी पिक फस गए इसमें हसने की क्या बात है डाडी आपको देखकर बहुत हसी आ रही है हाँ शायद थोड़ी हसी आ सकती है हमें आपको नीचे दखेलना होगा जोर्ज को डाडी के पेट पर उचल कर अच्छा लग रहा है जोर्ज को अब उचाए से बिल्कुल डार नहीं लगता तब यह ठीक नहीं ममी और डाडी पिग ने अभी-अभी पेपा और जोर्ज के लिए नाश्ता बनाया है नाश्ता तयार है पेपा के चेहरे पर लाल दाने निकलाए है मामी मुझे ठीक नहीं लग रहा मेरी प्यारी पेपा तुम बिमार लग रही हो चिंता मत करो मैं डॉक्टर ब्राउन बेर को बुलाता हूं डॉक्टर ब्राउन बेर बोल रहा हूं पेपा की तब्य ठीक नहीं है उसके चेहरे पर लाल दाने निकलाए है पेपा को आराम करने दो, मैं थोड़ी देर में वहां पर पहुचता हूँ पेपा को चेक करने डॉक्टर ब्राउन बेर आए है हेलो बेटा पेपा, कैसी तब्यत है तुम्हारी? मुझे ठीक नहीं लग रहा अपनी जबान जरा बाहर निकालो डरने की कोई जरूरत नहीं, पेपा को तो सिर्फ रैशेज आए है मुझे दवाई की जरूरत है रैशेज जल्दी ठीक हो जाएंगे पर अगर तुम चाहती हो, तो मैं तुम्हें थोड़ी दवाई दे देता हूँ हाँ, दीजिये ना इसका स्वाद शाय अधे तुम्हें पसंद आए चलो अब मुझ खोलो यक, गंदी और कडवी बड़ी ही बहादुर लड़की हो तुम, तुमने दवाई बहुत अच्छे से ली पेपा को आराम करना चाहिए उसकी तबियत के बारे में बाद में फोन करके पूछूँगा पेपा को लोग मिलने आ सकते हैं? हाँ, हाँ, ज़रूर आ सकते हैं ये रैशस फैलेंगी नहीं गुडबाई बार बार, डॉक्टर ब्राउन बेर मामी, क्या मैं उठ सकती हो? डॉक्टर ब्राउन बेर ने कहा है कि तुम्हें कुछ देर आराम करना है, पेपा पर ये कितना बोरिंग है डॉक्टर ने ये भी कहा है कि तुम्हें मिलने लोग आ सकते हैं क्या सूजी शीप मुझसे मिलने आ सकती है? सूजी शीप पेपा की बेस्ट फ्रेंड है मैं उसकी मम्मी को फोन करती हूँ हेलो मिसस पेग पेपा सूजी से बात करना चाहती है हेलो सूजी हेलो पेपा, मेरी तबिया ठीक नहीं है मेरे जहरे पर रैश है डॉक्टर आये थे क्या हाँ, डॉक्टर ब्राउन बेर आये थे उन्होंने कहा मेरी तबिया ठीक नहीं है पर मैं बहुत बहादुर हूँ तो तुम सचमुझ बीमार हो हाँ, हाँ, मैं जूट नहीं बोल रही मुझे बिस्दर में ही रहना है डॉक्टर ब्राउन बेर ने मुझे एक बहुत ही गंदी और कड़ी दवाई दी थी मैं तुम्हें देखने आ रही हूँ मैं नर्स वाले कपड़े पहन कर आती हूँ सुजी शीप पेपा से मिलने आई है सुजी अपने नर्स वाले कपड़े पहने है तुम कैसी हो पेपा मेरी तब्या ठीक नहीं है सुजी मुझे बिस्तर पर लेटे रहना है तुम्हें ठीक करने के लिए हम क्या कर सकते हैं तुम मेरे लिए संत्रे का जूस ला सकती हो ठीक है लगता है कि पेपा को बड़ा मजा आ रहा है ठांक यू सुजी अभी कुछ ठीक लग रहा है हाँ थोड़ा सा टानी मेरी ममी से पूछो क्या मैं आइस क्रीम खा सकती हूँ और रिबेका क्या तुम बगीचे से मेरे लिए फूल ला सकती हो पेपा ठीक हुई यह नहीं यह देखने के लिए डॉक्टर ब्राउन बैर आए है अरे वा नर्स तो पहले से ही पहुच गई तो बताओ मरीज कैसा है मैं असली नर्स नहीं हूँ मैं तो पस ऐसी ही अच्छा जी तो क्या मैं उसे देख सकता हूँ हाँ प्लीज हरे वाह रैशिस गायब हो गए है तुम तब बिलकुल ठीक हो गई क्या मैं थोड़ी भी बिमार नहीं हूँ अब कैसा लग रहा है मुझे लगता है और थोड़ी देर लेटे रहना चाहिए मुझे इस बॉल के साथ बगीचे में जाकर खेलना है कौन आएगा मेरे साथ में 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 भी हाहा अरे यह क्या तुम तो बिलकुल ठीक हो गई हाहा आज शानदार दूप के लिए और पेपा और चॉर्ज अपनी साइकल ही चला रहे है कितना बढ़िया पंकिन है डाडी पेग डाडी पेग को अपने पंकिन पर नाज है मुझे बस पंकिन ही उखाने आते हैं शायद इसलिए मुझे पंकिन पाई से प्यार है चलड़ी आओ जोर्ज यानी सूजी रिबेका पैपा और उसके दोस्त डैनी डाग सूजी शीप और रिबेका रैबिट अपनी अपनी साइकल है जला रहे हैं और जोर्ज अपनी ट्राइसीकल चला रहा है यह कितना धीरे चलाता है चलो डाड़ी पिक के पंकिन की तरफ रेस लगाएं अगर हम डाड़ी के पंकिन की तरफ रेस लगाएं तो हमें ध्यान रखना होगा कि उससे टकरान आ जाए अगर पंकिन टूट गया तो डाड़ी बहुत नाराज हो जाएंगे चिंता मत करो पैपा रेस करो पैपा और उसके दोस्ट डैडी पिक के पंप्किन की तरफ फ्रेज लगा रहे हैं मेरे पंप्किन का ध्यान रखना पैपा ध्यान से डैडी का पंप्किन सॉरी डैडी देखो जोज को वो कितने धीरे चला रहा है जोज अभी तक बच्चों की साइकल चलाता है तुम्हारी भी तो बच्चों की साइकल है पैपा इसमें भी बैलंसर लगे हैं मैं बिना बैलंसर के चला सकती हूँ मैं भी मैं भी चलो फिर से पहाडी पर चड़े तुम आओगी पैपा नहीं मैं यहीं पर रहूंगी बाइ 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 पैपा चाहती है कि उसकी साइकल में बैलंसर नहीं चाहिए तुम बिना बैलंसर के चला पाओगी ठीक है पैपा इसे निकाल देते हैं डैटी पिग पैपा की साइकल में से बैलंसर निकाल रहे हैं क्या तुम सच में बिना बैलंसर के चला पाओगी हां मुझे नहीं लगता तुम चला पाओगी मैं चला सकती हूं हां हां इसमें हसने जैसा क्या है बिना बैलंसर के साइकल चलाना आसान नहीं होता मैं तुम्हारी मदद करूं पैपा हां डैरी प्लीज ठीक है रेड़ी सड़ी गो छोड़ना मत डैरी दब्राव मत मैं पकड़े हूँ काफी अच्छा चला रही हो पैपा छोड़ना मत डैरी बस पैडल चलाती रहो पैपा बिना बैलंसर के साइकल अपने आप चला रही है टैडी आपने मुझे छोड़ दिया तुम तो कितनी देर से अपने आप चला रही हो सच में तुम सच मुझ बहुत अच्छा चलाती हो सच में ओ मैं चला सकती हूँ देखो मुझे देखो मुझे मैं साइकल ठीक सच चला सकती हूँ टैनी सूजी रिबेक्का देखो मैं बिना बैलंसर के साइकल चला सकती हूँ देखो मुझे देखो डैडी के पंकिन की तरफ रेस लगाएंगे पेपा मेरे पंकिन का ध्यान रखना अजीद जाओंगी पेपा नहीं देख रही का वो कहां जा रही है पेपा ने तो डैडी पेग के पंकिन की चटनी बना दी सॉरी मैंने आपका पंकिन तोट दिया डैडी पंकिन की चिंता मत करो ज़रूरी यह है कि तुम ठीक ठाक हो आगे से ध्यान रखना कि किस तरफ जा रही हो प्रॉमस डैडी जरूर रखोंगे गूड हा तो जब पंकिन टूटी गया है तो क्यों न इसकी पंकिन पाई बना ली जाए मुझे पसंद है पम्किन पाई और क्योंकि डाड़ी पिक का पम्किन इतना बड़ा है इसलिए सब के लिए काफी पम्किन पाई होगी मेरी बर्थ दे पाथी आज पेपा का बर्थ दे है और सुभा हो चुकी है आज मेरा बर्थ दे है जोज उठो मेरा बर्थ दे आज मेरी पार्थी है और डाड़ी जादू दिखाने वाले है जल्डी चलो जोज ममी और डाड़ी को उठाते है ममी पिग और डाड़ी पिग अभी भी सो रहे है उठिये मेरा बर्थ दे उठिये कितने बज़े हैं बहुत देर हो गई है सुभा के पाँच बजे है हाँ, पूरा दिन खतम हो रहा है चलो, तुम्हारे बर्थडे की तैयारी करते हैं यिपी मॉमी पिग, डादी पिग और जॉर्च पेपा को उसका बर्थडे गिफ्ट देते हैं हापी बर्थडे पेपा क्या है इसमें गुडिया का ड्रेस मैं से टेडी को पेनाती हूं आप सब को थांक यू खुश रहो पेपा मुझे नहीं पता था ये टेडी एक लड़की टेडी है तैडी, आपको नहीं पता टेडी लड़की है मुझे अपना नया ड्रेस पसंद है कोई बात नहीं टेडी बस इसे खराब मत करना तुम्हें पता है आज क्या क्या होने वाला है मेरे बद्ध पाटी में मेरे दोस्त आ रहे है और ड्दी जादू दिखाने वाले है किसी को पता नहीं चलेगा कि वो जादूगर तुम्हारे ड्दी है तुम सब को बताओगे के मैं अद्भुत जादूगर हूँ बुद्भाजाओ हाँ अद्भुत जादूगर डाटी तो पूरे हफते से अपने जादू के खेल की प्राक्टिस कर रहे है मेरे दोस्ता आ गए यपी पेपा के दोस्ता आ गए कैंडी काट, सुजी शीप, डाडी डॉग, रबेका राबट और पेड्रो पूनी हलो दोस्ता आ गए पेपा चलो बच्चो पाटी शुरू हो रही है ये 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 डाडी पिग जादू का शो करने वाले है पेपा याद है न तुम्हें क्या कहना है मैं तुम्हारे सामने पेश करती हूँ एक बहुती अद्भुत जादूगर जी डाडी दोस्तों पेश करती हूँ जादूगर डाडी ये रही मेरी पहली ट्रिक अबराकाडाबरा वाव, ये तो टेरी है मेरे अगले जादू के लिए मुझे तुम में से किसी की मदद चाहिए मुझे एक ही चाहिए प्यारी बच्चे, तुमने पहले हाथ उठाया चलो अब दर्शकों को अपना नाम बताओ सुजी शीप देखो सुजी, ये रहे तीन बॉल एक लाल, एक नीला और एक पीला ठीक है जब में पीछे मुड़ जाओंगा तब तुम्हे मुझे बिना बताओ एक चुनना होगा ठीक है क्या तुमने एक चुन ली? हाँ आबरा का डाबरा तुमने चुनी पीली नहीं आबरा का डाबरा नीली? नहीं पाबरा का डाबरा लाल? हाँ सही जवाब हुर्ड़े भुर्तु जादु कर डाड़ी आपने तीनो रंग बता दिये पैपपा, इसी को बताना नहीं क्या एक और जादु देखना चाहूँ? हाँ, प्लीज अब अपनी आखे बंद करो देखना नहीं है, अब जादु शब्द बोलो अबरकड़ा अबरकड़ा अब अपनी आखे खोल दो हुर्य, मेरा बर्दे केक मौमबतियां बुझाओ पैपा हुर्य, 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 पैपा सभी को ठैंक यू ये मेरा सबसे अच्य बद्दे था